हमास के कमांडर याया सिन्वार ने इसरेल को फिर से डरा दिया है सिन्वार ने इसरेल की भाशा में ऐसी बात कह दी की बिनियामिन नेतनियाहू बहुत टेंशन में है दरसल बंदकों की रहाई के बाद अब कहा जा रहा है कि हमास ने इसरेल के सिर्फ 60 बंधक ही नहीं छोड़े बल्कि इसरेल को 60 बार हरा भी दिया है सीज़ फायर टूट गया जब युद विराम बढ़ाने पर हमास और इसरेल राजी हुए तो घाजा में तैनाथ इसरेली सेना के टैंक और तोपों ने बंबारी कर दे शेख रदवान इलाके में धमाके हुए और दह्शत पैल गए कि युद फिर शुरू हो चुका है इसरेल फिर टनो टन बं घाजा पर गिराएगा फिर इमारतें धैरती जाएंगे और हजारों लाशों को मलबे से निकालने का काम फिर शुरू हो जाएगा जिसमें बच्चे होंगे महिलाएं होंगी बुजर्ग भी होंगे क्योंकि नेतन्याहू तो पहले ही कह चुके हैं कि जब तक हमास बाकी है युद बाकी है और घाजा की तबाही जारी रहेगी यानि सीज फायर की उम्रे ज्यादा नहीं है और अब शेक रद्वान में हुए हमलों ने बता दिया कि सीज फायर तूट गया है युद फिर शुरू होगा और हमास इस बार बिलकुल नहीं बचेगा लेकिन हमास को इसका डर नहीं हमास के कमांडर को इसके फिक्र नहीं क्योंकि इसरेल की मीडिया में जो खबरें चाही है उसने याया सिन्वार का खौफ एक बार फिर पूरे इसरेल में फैला दिया है क्योंकि याया सेनवार को लेकर जो खबर आई है वो वाकई बहुत चौंकाने वाली है ये खबर सुरंग से आई है जहां हमास पूरी तरह एक्टिब है ये खबर हमास के बंधकों ने बताई है वो बंधक जिनको हमास ने रिहा किया है और ये खबर नेतन्याहू के लिए बहुत बड़ा सिर्दर्ट बन चुकी है हमास के कबजे से रिहा हुए एक बंधक ने बता है कि जब घाजा में वो एक सुरंग में कैद करके रखे गए थे तब एक दिन अचानक सुरंग का दर्वाजा खुला और उनके सामने एक व्यक्ति था जो याया सिन्वार बताया जा रहा है वो व्यक्ति इस्रैल में बोली जाने वाली हेब्रो भाशा में बात करने लगा और उसने कहा कि तुम सब यहां हमास के कबजे में महफूज हो तुम लोगों को डरने के कोई जरूरत नहीं तुमें कोई नुकसान नहीं होने दिया जाएगा उसकी हेब्रो भाशा बोलने का लहजब बिल्कुल एक इस्रैली व्यक्ति की तरह था शुरू में उने लगा कि इस्रैल का कोई शक्स उन से बात कर रहा है लगन तर ऐसास हुआ कि ये हमास का कमांदर याया सन्वार ही है तुमना हצाली अवड़त बेमलौ रूट्स्मा इस्रैली प्या सिन्वार मित्खब बुंकिर शेलो वन्तेन लंपगדי हस्दे शेलो, הטרוריסטים, लमूद बश्टख इसलेनो हम फगदीम अलखीम बरोश अकुछ मौविलीम कदीमा, मवीम लेसिगीम वमनीगीम अता कुछोत याया सन्वार अब इस्रैल के सिर पर चड़ गया है इसमें कोई शक नहीं कि घाजा की गलियों में जो युद्ध अब तक हुआ है उस पर याया सन्वार की चाप पड़ी हुई है हमास का एक-एक हमला याया सन्वार की सरपरस्ती में हो रहा है ये बात इस्रैल की फौज बहुत अच्छी तरह जानती है नेतन याहू ने घाजा पहुँचकर पहले ही बता दिया है कि चाहे सीजफ फायर रहेगा या फिर नहीं इसका हमास को खत्म करने के उनके एज़ेंडे पर कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा वो पहले ही बता चुके हैं कि इस्रैल पर हमला करने वालों को वो चुन-चुन कर मारेंगे हमास को जड़ से खत्म कर देंगे थोजिता हमास through our power जह सम्मास कर एक लिल्गांन हमाश कर चुन थे काथ? हמास करने नहीं मादेख Okay, खज़े, में यस्रेवत, जहाल देवत, यस्रावा प्रभा स्वाव्ण तरीब कर प्रदय कर देसे जनके ट प्र प्र्स्ट यानि हमास का पक्का इलाज होगा हमास को पूरी तरह खत्म कर दिया जाएगा इसकी 100% वाली गारंटी नेतन्याहू बार बार दे रहे है घाजा में सीस फायर करके इसरेल को वक्त मिला उसकी सेना को वक्त मिला हमास को भी वक्त मिला दोनों तरफ अपनी ताकत को फिर से जोटाने का काम हुआ होगा ताकि युद्ध के अगले चरण को और खतरनात बनाया जाए लेकिन इन सबके बीट सबसे बड़ा चैलेंज याया सेनवार बन चुका है याया सेनवार जब तक जिन्दा है नेतन्याहू जीत का दावा नहीं कर सकते नेतन्याहू को जब से पता चला है कि याया सेनवार सुरंगों में घूम रहा है और बंदकों से मुलागात करके उनसे सीधे बात कर रहा है तब से नेतन्याहू के बेचैनी बढ़ गई है इसका मतलब साफ है कि याया सिन्वार जिन्दा है याया सिन्वार युद्ध को कंट्रोल कर रहा है याया सिन्वार बता रहा है कि इस्रेल का एक एक बंधक उसके रहमों करम पर जिन्दा है यही बात इस्रेल को बहुत परिशान कर रही है याया सिन्वार के ओर्डर पर हमास कुछ भी कर गुजरने को तयार है सिन्वार की बहुत ही खास स्ट्रेटजी है जिसके आगे अभी तक इसरेल नाकाम भी साबित हुआ है 7 अक्टूबर को हुए हमले के बाद हमास के खिलाफ जंग में इसरेल के दो मकसद थे पहला हमास के पास से करीब 2500 बंदकों को आज़ाद कराना जिसके लिए इसरेल को सीजफ़ार करना पड़ा यानि उसका युद्ध और बंबारी काम नहीं आए वो फेल हो गया दूसरा मकसद इसरेल हमास को जड़ से खत्म करना चाहता है लिकन अभी तकिसमे वी इसरेल फेल ही साबित हुआ יש היום הסכמה לאומית בכל מדינת ישראל שאנחנו חייבים להילחם ולנצח בגלל מה שקרה בשביל העתיד שלנו וגם בשביל העתיד של העולם החופשי हमास ואייסיס זה אותו דבר ואיך יעשה נוער זה עושה מהבלנדן החדש इसमें कोई शक नहीं कि याया से नवार ही 7 अक्टूबर को हुए हमास के हमले का मास्टर माइंड है उसी ने साजिश रजी उसी ने टार्गेट चुना और अब वही घाजा से सब कुछ कंट्रोल कर रहा है घाजा की गलियों में जो युद्ध हुआ है या हो रहा है उसने इस्राइल को भी बड़े जटके दिये है लेकिन नितन्याहू अपने फैसले पर काया में बंदकों को छोड़ाने वाले सीज फायर के बाद वो हमास पर दस गुना तेज हमला करेगा फिर हमास के पास ना बचने का रास्ता होगा ना भागने का घाजा की गलियों में युद्ध के दोरान हमास ने भी बड़े बड़े दावे किये है हमास का दावा है कि उसने इसरेल के 180 टैंक और वक्तरबंद गाड़ियों को हमले में पूर दिया है घाजा से लगतार ऐसी तजवीरे आई हैं जिसमें इसरेली टैंक पर घात लगा कर हमले किये गए इसरेल ने खुद माना है कि अब तक ग्राउंड ओपरेशन में उसके 70 से ज़ादा सैनिक मारे जा चुके हैं 2500 से ज़ादा सैनिक जख्मी हुए हैं लहाजा हमास के खिलाब जो ताकत इसरेल को माना जाता है उसके मताबिक नतीजे तो इसरेल को भी नहीं मिले है हलाकि नेतनियाहू के सामने अपनी चवी को बनाये रखना बड़ा चैलेंज बन चुका है और घाजा पहुँचकर उनकी पहली कोशिश इसी तरफ नज़र आती है सीजफायर हमेशा के लिए नहीं हुआ है और आगे की लड़ाई जैसी भी होगी उसे लेकर इसरेल के ओपर बंधकों वाला प्रेशर पहले के मुकाबले काफी कम होगा क्योंकि बहुत से बंधक खास कर बच्चों और महिलाओं को हमास आजाद कर चुका है इसलिए इसरेल का पूरा फोकस अब हमास को खत्म करने पर है